Hello students, welcome back and today I am going to teach you reading. So हमें रीड कैसे करना चाहिए, पढ़ना कैसे चाहिए। सो, सेंटेंस हमें सेंटेंस का कैसे प्रोनाउंस करना चाहिए, सेंटेंस को किस तरीके से पढ़ना चाहिए, वाक्य को किस तरीके से बोलना चाहिए, रीडिंग करते वक्त, पढ़ते वक्त आज मैं ये सब कुछ आपको बताऊंगी। जैसे कि यहाँ पर दी गई है जादुई आम की कहानी। क्लास थर्ड स्टैंडर्ड की बुक है, पर आप अगर सेकेंड स्टैंडर्ड के हो, फिफ्थ स्टैंडर्ड के हो, एट्थ स्टैंडर्ड के हो, तो भी आप ऐसे कहानियाँ वाले पैराग्राफ्स रीड कर सकते हो। अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं यहाँ पर I C S E, C B S E, state तीनों ही पैटर्न्स की बुक्स पढ़ाती हूँ। अगर आप स्टेट में भी पढ़ते हैं तो C B S E, I C S E के वीडियो ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको एजुकेशन में बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलेगी। उन्हें थोड़े अलग तरीके से पढ़ाया जाता है, उनके जो टिप्स होते हैं अलग होते हैं, तो वो भी बहुत ही ज़्यादा आपके लिए यूज़फुल रहेगा। और आपकी हैंड राइटिंग भी अगर अच्छी ना हो या फिर आपको स्पेलिंग मिस्टेक्स वगैरह होती होगी तो उसके लिए भी आप जो मैं जो भी वीडियो डालती हूँ आप उसको फॉलो कीजिए, वैसे ही प्रैक्टिस कीजिए। और डेफिनेटली आपको अगर आप आठ दिन तक के एक ही वीडियो में जो भी कुछ बताया गया अगर उसको आप प्रैक्टिस करते हैं तो रिज़ल्ट आपको डेफिनेटली मिलेगा। So let's start students रीडिंग। Jadui Aam. जादुई मतलब होता है मैजिकल, और आम का मतलब स्टूडेंट्स आपको पता ही है, आम मतलब होता है मैंगो। एक बार एक आम के पेड़ पर ऐसा आम लगा जो और आमों से बिल्कुल अलग था। यह जादुई आम था जो सोच सकता था और बोल सकता था। तो यहाँ पर <clears throat> वैसे तो बहुत आम लगते थे, लेकिन एक दिन एक पेड़ पर ऐसा आम लगा जो सारे आम से कैसा था, बिल्कुल ही भी बिल्कुल ही अलग था, और उसे सब लोग कहते थे जादुई आम। ये आम क्या कर क्या, क्या कर सकता था, इंसानों की तरह बोल सकता था, सोच सकता था।
एक दिन आम ने सोचा क्यों न गांव के आसपास घूमा जाए। यह सोचकर वह नीचे उतरा, लुढ़कता हुआ वह आगे बढ़ चला। फिर एक दिन जादुई आम सोचता है कि क्यों ना गांव को घूमकर देखा जाए, तो फिर वो पेड़ से नीचे उतरता है। रास्ते में उसे एक खरगोश मिला। वह बोला, अरे रुको, मैं तुम्हें खाना चाहता हूँ। जादुई आम हंसते हुए गाने लगा, मैं जादुई आम हूँ, तुम मुझे पकड़ ना पाओगे। मैं आगे आगे भागूंगा, तुम कैसे मुझे खाओगे। तो यहाँ पे जो जादुई आम था इसे एक खरगोश देख लेता है। तो खरगोश कहता है मैं तुम्हें खाऊंगा, पर जादुई आम क्या कह-, करता है, वो हंसने लगता है और बोलता है कि मैं तो जादुई आम हूँ, तुम मुझे कैसे पकड़ोगे, मैं तो भागूंगा, तो तुम मुझे कैसे खाओगे। इस तरीके से वो मैजिकल सेंटेंस बोलकर भागने लगता है। आम तेज तेज लुढ़कता हुआ दौड़ने लगा। खरगोश भी उसके पीछे भाग रहा था। तभी एक छोटा लड़का आम को देखकर चिल्लाया, रुको, मैं तुम्हें खाना चाहता हूँ। जादुई आम फिर हंसा और गाने लगा, मैं जादुई आम हूँ, तुम मुझे पकड़ ना पाओगे, मैं आगे आगे भागूंगा, तुम कैसे मुझको खाओगे। तो ये जादुई आम क्या करता है, और तेज तेज भागने लगता है। खरगोश भी उसके पीछे भागने लगता है। फिर और एक एक बच्चा उसे देखता है और बोलता है, रुको, मैं तुम्हें खाऊंगा। फिर से जादुई आम वही मैजिकल गाना गाने लगता है कि मैं तो जादुई आम हूँ, तुम मुझे कैसे पकड़ोगे, मैं भागूंगा तो तुम मुझे कैसे खाओगे। इस तरीके से बोलने लगता है। आम तेजी से आगे लुढ़क रहा था, पीछे पीछे खरगोश और वह लड़का दोनों भाग रहे थे। देखिए इस पिक्चर में आम है, आम के पीछे खरगोश भाग रहा है और खरगोश के पीछे लड़का भाग रहा है। तो इस तरीके से ये पीछा करते हैं। Then next है, थोड़ा आगे बढ़े तो एक औरत मिली। औरत यानी कि एक वुमेन, एक लेडी मिली। वह चिल्लाकर बोली, रुको, मैं तुम्हें खाना चाहती हूँ। जादुई आम, जादुई आम फिर हंसकर गाने लगा, मैं जादुई आम हूँ, तुम मुझे पकड़ ना पाओगी, मैं आगे आगे भागूंगा, तुम कैसे मुझे खाओगी। अब आगे आगे आम तेजी से लुढ़क रहा था और पीछे पीछे खरगोश, लड़का और औरत तीनों भाग रहे थे।
थोड़ा और आगे बढ़ते ही एक शिकारी की नज़र आम पर पड़ी। तो फिर यहाँ पर जो ये आम है, आम के पीछे खरगोश भागने लगा, वैसे ही लड़का भी पीछे भागने लगा। ये लेडी भी बोलती है कि मैं तुम्हें खाऊंगी, वो भी उसके पीछे भागने लगती है। और जो शिकारी हो, शिकार करता है उसे हम शिकारी कहते हैं, तो शिकारी भी उनके पीछे भागने लगता है। शिकारी की नज़र आम पर पड़ी, वह चिल्लाकर बोला, अरे रुको, मैं तुम्हें खाना चाहता हूँ। यह सुनकर जादुई आम फिर हंसा और गाने लगा, मैं जादुई आम हूँ, तुम मुझे पकड़ ना पाओगे, मैं आगे आगे भागूंगा, तुम कैसे मुझको खाओगे। फिर ये शिकारी भी कहता है कि मैं तुम्हें खाना चाहता हूँ, पर जादुई आम हंसने लगा और भागते हुए बोलने लगा, मैं तो जादुई आम हूँ, तुम मुझे कैसे खाओगे। अब आगे आगे तेजी से लुढ़कता आम और पीछे पीछे खरगोश, लड़का, औरत और शिकारी चारों भाग रहे थे। देखो, आम के पीछे चारों भाग रहे हैं। भागते भागते आम बहुत थक गया। वह आराम करने के लिए घास के ढेर में छिप गया। खरगोश, लड़का, औरत और शिकारी उसे ढूंढ नहीं पाए। वह काफ़ी गर्म महसूस कर रहा था। उसने सोचा, मैं यहीं ठहर जाता हूँ कि कुछ दिनों में उस पर एक पौधा उगाया। जानते हो आगे क्या हुआ? तो फिर क्या होता है, जो आम है वो बहुत ही ज़्यादा थक जाता है, तो वो क्या करता है, एक घास के ढीक के अंदर जाकर बैठ जाता है और फिर वह सोचता है कि मैं कुछ दिनों के लिए यहीं ठहर जाऊं, और वो रुक जाता है और बाकी लोग उसे नहीं ढूंढ पाते। क्या अब आप अब आप बता सकते हैं कि आगे क्या हुआ होगा? उसके सर पर एक छोटा सा पौधा आ जाता है। कुछ वर्षों बाद जादुई आम एक बड़ा सा पेड़ बन गया। और फिर क्या हुआ, जो कुछ कुछ सालों बाद जो ये पौधा था जादुई आम का, वो बहुत ही बड़े पेड़ पेड़ के रूप में बदल गया। इस तरीके से थी ये जादुई आम की कहानी और हमने इस तरीके से रीडिंग करना सीखा कि कहानियों को किस तरीके से रीड किया जाए और इसी तरीके से लेसन्स को। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं आपको पढ़ाऊंगी इलेवन लेसन चतुर Tenali Ram. Thank you thank you for watching. Like, share and subscribe.